Hello everyone, welcome to our YouTube preparation channel. दोस्तों मैं रुबेल और मैं आज आप सबके सामने Assam direct recruitment exam 2022 का पेपर वन का सॉल्व क्वेश्चन लेके आया हूँ। सो पूरा वीडियो एंड तक देखना क्योंकि इसमें बहुत सारी चीज़ें डिस्कस रहेगा। सो आप लोग पूरा वीडियो एंड तक देखना। और देखिए online क्लासेस शुरू हो गए for Assam direct recruitment exam 2023। अगर आप लोग online class ज्वाइन करना चाहते हैं तो आपको monthly fees 200 rupees pay करना होगा, only 200 rupees through UPI यानी फ़ोनपे, जीपे या पेटीएम से। हाँ, कौन से नंबर पे पे करेंगे? 9101467653 इस नंबर पे पे करके इसका screenshot मेरे watsapp नंबर पे भेज देना। मेरा watsapp नंबर है 9101467653। सो शुरू करते हैं आज का जो पहला क्वेश्चन। देखिए इसमें मल्टीलिंगुअल क्वेश्चन पेपर रहता है। सो आप लोग जिसमें कंफर्टेबल हो उसमें आंसर कर सकते हो। और इसमें 135 क्वेश्चन रहता है और हर एक क्वेश्चन का कह सकते हैं 1 मार्क के। और जो टाइम दिया जाता है वो है 2 आवर, याद रखना ये सब। क्वेश्चन नंबर 1, जो Victoria Memorial is situated in, so option A Kolkata, option B New Delhi, option C Mumbai, option D Bhopal. इसमें जो राइट आंसर होगा वो है ऑप्शन ए यानी कोलकाता। और देखिए जो ऑप्शन बी है न्यू दिल्ली में कौन सा इंपॉर्टेंट जो मोन्यूमेंट लोकेटेड है वो है कुतुब मीनार। और जो मुंबई पे कह सकते हैं ये क्वेश्चन आता है गेटवे ऑफ इंडिया, ये भी याद रखना। ऑप्शन डी जो भोपाल उसमें मोती महल, ये याद रखना इंपॉर्टेंट मोन्यूमेंट। क्वेश्चन नंबर 2 देखिए, in which track and field sport does Hima Das participate? Triple jump, long distance run, sprint, short distance, option D hurdles. Right answer होगा वो है ऑप्शन सी यानी स्प्रिंट्स शॉर्ट डिस्टेंस। हिमा दास को कह सकते हैं दिहिंग एक्सप्रेस के नाम से जाना जाता है। और रिसेंटली उनको मतलब सिलेक्ट किया गया डीएसपी पे, Assam, Assam के जो डीएसपी है वो पोस्ट पे उनको सिलेक्ट किया गया। और उनको 2000 देखिए 18 पे जो जकार्ता एशियन गेम हुआ था उसमें उन्होंने गोल्ड जीता था, ये भी याद रखना। और उसके बाद उनको मतलब कह सकते हैं जो अर्जुन अवार्ड वो भी दिया गया। ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, आप लोग पूरा वीडियो एंड तक देखना क्योंकि इसमें हम लोग सब चीज़ें डिस्कस करेंगे thoroughly. Question number 3, who was awarded the Assam Vaibhav award in December 2021? जो Assam वैभव अवार्ड दिसंबर 2021 पे दिया गया वो किसे दिया गया? देखो जितेंद्रनाथ गोस्वामी, रतन टाटा जी, रतन थियाम, अमल प्रभा दास। इसका जो राइट आंसर वो है रतन टाटा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और देखिए ये फर्स्ट टाइम जो Assam वैभव अवार्ड दिया गया 2021 पे कह सकते हैं, और ये कह सकते हैं Assam का जो हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है, याद रखना ये Assam डे के टाइम पे ये दिया गया। और अभी तक मतलब कह सकते हैं दो ही लोगों को मतलब ये अवार्ड दिया गया, एक है रतन टाटा, दूसरा है त-, हाँ, तपन शइकिया। याद रखना तपन शइकिया जी को मतलब कि इसलिए ऑन्कोलॉजिस्ट वो है, ऑन्कोलॉजिस्ट मतलब क्या है, स्टडी ऑफ कैंसर, ये भी याद रखना। Question number 4, Narendra Modi stadium is situated in, Narendra Modi stadium कहाँ पे इसका लोकेशन है? बड़ौदा, सूरत, मेहसाना, अहमदाबाद। इसका जो राइट आंसर होगा वो है ऑप्शन डी यानी अहमदाबाद, गुजरात। याद रखना ये वर्ल्ड का सबसे बड़ा स्टेडियम है, याद रखना। और इस बार का जो वर्ल्ड कप शुरू हुआ इसी में ही शुरू हुआ और ज़्यादातर गेम इसमें ही हो रहा है, Narendra Modi stadium. Question number five, M P led scheme, ये जो एल ए डी ये कह सकती है, ये स्टैंड क्या होता है? So local asset development, local area development, leading asset development, local area distribution. इसका जो राइट आंसर होगा वो है ऑप्शन बी यानी लोकल एरिया डेवलपमेंट। इसमें फाइव करोड़ रुपीज़ रहता है एरिया के डेवलपमेंट करने के लिए। Question number six, on whose birthday is Abhiruchi sport day is celebrated in Assam? So option A Bhogeswar Barua, option B Monalisa Barua, option C Hima Das, option D Radha Govind Barua. इसका जो राइट आंसर होगा वो है ऑप्शन ए यानी भोगेश्वर बरुआ। इनको कह सकते हैं जकार्ता जो एशियन गेम हुआ था 1966 पे, उन, उनको मतलब 800 मीटर रेस पे कह सकते हैं गोल्ड मेडल मिला था। सो उन्हीं के कह सकते हैं बर्थडे को अभिरुचि स्पोर्ट डे सेलिब्रेट किया जाता है। और Assam में आ, कह सकते हैं 1984 से ये स्पोर्ट डे सेलिब्रेट किया जाता है। और ये कौन से तारीख को सेलिब्रेट किया जाता है बोलो तो आप लोग वीडियो को पॉज करके आंसर बोल देना। सो मैं बोल रहा हूँ ये थर्ड सितंबर 1984 से ये स्टार्ट हुआ और इंडिया पे कह सकते हैं 2012 से अब जो स्पोर्ट डे वो सेलिब्रेट किया जा रहा है। और Assam में ये अभिरुचि क्यों हुआ? अभिरुचि मतलब तब के मतलब कह सकते हैं ओनली स्पोर्ट मैगजीन था Assam का, जिसमें मतलब स्पोर्ट के बारे में बताया जाता था। सो इसीलिए ये अभिरुचि स्पोर्ट डे के हिसाब से जाना जाता है, ये भी याद रखना। Question number seven, <clears throat> which one of the following place connect Assam with Arunachal Pradesh? Dirang, Baksari, Baksari Ghat, option C Dimapur, option D Jorhat. Right answer होगा दिराक, याद रखना ये चेक पोस्ट है। <clears throat> Question number eight, who was the first person from Assam to clear Indian civil service यानी आईसीएस एग्जामिनेशन? जामचंग नामपुई, Anandaram Barua, Hemchandra Barua, Parvati Prasad Barua. Right answer होगा ऑप्शन बी यानी आनंदराम बरुआ, याद रखना। और इंडिया के कौन मतलब फर्स्ट आईसीएस क्लियर किया था इंडियन सिविल सर्विस, वो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना। Question number nine, who put forward the law of physics that every action has an equal and opposite reaction? So चार ऑप्शन में से जो राइट आंसर होगा वो है option C sir Isaac Newton, याद रखना। और आज का लास्ट क्वेश्चन है question number ten, what is the capital city of the Zimbabwe? Zimbabwe का जो कैपिटल सिटी कौन सा है वो है देखिए हरारे यानी ऑप्शन बी करेक्ट है। नायरोबी किसका कैपिटल है? केनिया का। कायरो इजिप्ट का। और खार्तूम, खार्तूम किस मतलब किस कंट्री का मतलब कह सकते हैं ये जो कैपिटल है? ये आपके लिए टास्क है, ये आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना। So thank you so much इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो। Thank you.